आज हम लोग बात करेंगे Decentralized Storage के बारे में। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर हम लोग बात करते हैं डिजिटल टूल्स और सर्विसेज के बारे में। आज हम लोग बात करने वाले हैं Decentralized Cloud Storage के बारे में। Cloud storage एक ऐसा टॉपिक है जिसके ऊपर मैंने काफ़ी बात करी है इस चैनल के ऊपर। आज स्पेसिफिकली हम लोग Decentralized Storage के बारे में पूरा जानेंगे ए टू जेड। क्या ये आपको लेना चाहिए, क्या इसके एडवांटेज है, डिसएडवांटेजेस हैं, क्या आपको इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर आप लोग इसके थ्रू कैसे पैसे कमा सकते हैं, सब कुछ आज के इस वीडियो में। सो Decentralized Storage क्या होती है? Decentralized Storage में जो आपका डेटा रहता है वो एक सर्वर पे स्टोर नहीं रहता है, बल्कि मल्टीपल कंप्यूटर्स पे वो सेव होता है। अब ये कैसे एग्जैक्टली करता है इसको समझने के लिए पहले आपको ये पता होना चाहिए कि सेंट्रलाइज सर्वर हमारा कैसे काम करता है। जैसे गूगल ड्राइव, ड्रॉपबॉक्स, माइक्रोसॉफ्ट, ये सब सेंट्रलाइज सर्वर पे काम करते हैं। तो यहाँ पर एक सर्वर रहता है, उस पर आपका सारा डेटा स्टोर होता है एंड then उसी सर्वर से वापस से आपके पास आता है। अब आज के टाइम पर मोस्टली जितने भी बड़े-बड़े जायंट्स हैं वो सेंट्रलाइज के बदले डिस्ट्रीब्यूटेड network का यूज़ करते हैं। मतलब मैं यहाँ इंडिया में बैठा हूँ तो जो मेरा डेटा रहेगा वो इंडिया के सर्वर पे तो रहेगा ही, साथ में हो सकता है सिंगापुर के सर्वर पे भी उसकी एक कॉपी हो, साथ में यूएसए के सर्वर पे भी उसकी एक कॉपी हो। तो डिपेंड करता है फ्रॉम ऑर्गेनाइजेशन टू ऑर्गेनाइजेशन कि वो सेंट्रलाइज्ड है या फिर डिस्ट्रीब्यूटेड network पर है। ये सब मेजर Cloud Storage कंपनीज रहती है। अगर आपको Cloud Storage के बारे में नहीं पता है तो इसके ऊपर मैं डिटेल्ड वीडियो बना चुका हूँ, आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएगा, जहाँ पे मैंने पूरा ए टू जेड एक्सप्लेन किया है Cloud Storage के बारे में। अब Decentralized Storage में जो हमारा डेटा रहता है वो मल्टीपल कंप्यूटर्स पे डिस्ट्रीब्यूटेड रहता है, जैसे पी टू पी network पे रहता है। अब ये कौन से सिस्टम्स रहते हैं? ये सिस्टम्स रहते हैं यूजर्स के या फिर ऑर्गेनाइजेशंस के। जैसे मेरे पास यहाँ पर कुछ हार्ड डिस्क खाली है तो मैं उसको रेंट पे दे सकता हूँ कंपनी को, उसके बदले मुझे यहाँ पर क्रिप्टो करेंसीज मिलेगी। कैसे देना है उसके ऊपर अभी हम लोग और डिस्कस करेंगे आगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पर 50 यूजर्स हैं जिन्होंने अपनी हार्ड डिस्क रेंट पे दी है। अब मैं जैसे ही अपलोड करूंगा, जो भी मैं फाइल्स को अपलोड करूंगा, पहले तो वो फाइल्स यहाँ पर टुकड़ों में बढ़ जाएगी, उसको यहाँ पे कट डाउन कर दिया जाएगा एंड then जो वो पीसेस रहेंगे वो पीसेस को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा इन सिस्टम्स के ऊपर, इन सिस्टम्स पे यहाँ पे उसको अपलोड कर दिया जाएगा। सो ये जो पार्ट्स अपलोड करे जाएंगे वो पूरे एनक्रिप्टेड फॉर्मेट में रहेंगे, जिसके डिक्रिप्शन की सिर्फ आपके पास ही रहेगी। So in short decentralise storage पे जो भी आपका डेटा रहता है वो अलग-अलग सर्वर्स पे स्टोर हो जाता है, जो सर्वर्स आते हैं दूसरे यूजर्स और ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू, जिनको हम लोग यहाँ पर नोड्स बोलते हैं। अब Decentralized Storage के क्या एडवांटेजेस हैं? सबसे पहला है सिक्योरिटी, क्योंकि यहाँ पे फाइल को कट डाउन कर दिया जाता है एंड then इस पे एन्क्रिप्शन भी डाल दिया जाता है, तो काफ़ी सिक्योर हो जाती है और बहुत सारे केसेस में आपको ओपन सोर्स सिस्टम भी यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, तो सिक्योरिटी यहाँ पे काफ़ी अच्छी रहती है। देन यहाँ पे कॉस्ट भी इसकी काफ़ी लो हो जाती है। जो सेंट्रलाइज सर्वर रहते हैं वो काफ़ी बड़ी बड़ी कंपनीज एक साथ खरीदते हैं, वहाँ पे कूलिंग की रिक्वायरमेंट रहती है, वहाँ पे मेंटेनेंस की रिक्वायरमेंट रहती है, वहाँ पे टेक्निकल नो how की रिक्वायरमेंट रहती है, एम्प्लॉयज़ की रिक्वायरमेंट रहती है, उसकी वजह से उसका कॉस्ट वहाँ पे काफ़ी इंक्रीज हो जाता है। जब हम डिसेंट्रलाइज की तरफ जाते हैं तो सर्वर का कॉस्ट भी यहाँ पर कम हो जाता है। तीसरा एडवांटेज है स्पीड। ऑन पेपर्स इसकी स्पीड अच्छी रहेगी ऐसा बोला जा रहा है, बट अभी तक जितना मैंने एक्सपीरियंस किया है इसकी स्पीड मुझे यहाँ पे कुछ खास अच्छी नहीं मिली है, क्योंकि स्पीड यहाँ पे बहुत सारे फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करती है कि कितने अच्छे तरीके से यहाँ पर इसको स्ट्रक्चर किया गया है और कितने नोड्स है आपके आसपास। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ इंडिया पे बैठा हूँ और इंडिया में से किसी ने अपनी हार्ड डिस्क यहाँ पे रेंट पे दी नहीं है या फिर उसमें स्टोरेज अवेलेबल नहीं है जितना मुझे डेटा सेव करना है, तो उसकी वजह से एक फाइल मेरी इंडिया में है, एक फाइल मेरी सिंगापुर में है, एक फाइल मेरी यूएसए में है, तो वो तीनों पार्ट्स उठा के लाएगा एंड देन उसको कंबाइन करेगा, डिक्रिप्ट करेगा, फिर मुझे देगा। तो इस केस में हो सकता है मुझे स्पीड यहाँ पर अच्छी नहीं मिले। तो स्पीड ऑन पेपर्स तो अच्छी रहेगी जब ये पूरी एक अच्छे तरीके से यहाँ पे स्ट्रक्चर डेवलप हो जाएगा, बहुत सारे नोड्स क्रिएट हो जाएंगे, बट एट प्रेजेंट मुझे यहाँ पर अच्छी स्पीड्स नहीं देखने को मिली है decentralized storage के ऊपर। अगला यहाँ पे फ़ायदा है इसमें कि आप लोग इसके थ्रू पैसे भी कमा सकते हो। अगर आपके पास यहाँ पर स्पेस खाली है आपके सिस्टम में तो आप लोग इसके थ्रू पैसे कमा सकते हो। Decentralized storage के ऊपर अगर आपको और डिटेल्स चाहिए तो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे इसका डिटेल्ड आर्टिकल मिल जाएगा, आप लोग चाहे तो उसे जाके पढ़ सकते हैं। अब हम लोग देखते हैं इसके कुछ एग्जाम्पल्स के बारे में कि कौन कौन से यहाँ पे decentralized storage अवेलेबल है। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं filecoin की। filecoin 2020 में लॉन्च हुई थी। रिसेंटली ये काफ़ी पॉपुलर हो गई है। यहाँ पर आप लोग अपनी फाइल्स भी स्टोर कर सकते हो, इसको यूज़ भी कर सकते हो। अगर आपको खुद का अपना network बनाना है तो डेवलपर्स के लिए भी काफ़ी अच्छी है। और अगर आपको सिर्फ यहाँ पे अपलोड करना है तो आप लोग यहाँ पे स्लेट या लोटस का यूज़ करके फाइल्स को यहाँ पर अपलोड भी कर सकते हो। इसके बाद है यहाँ पर स्टॉर्ज। स्टॉर्ज काफ़ी पुरानी है, 2014 में इसको यहाँ पे लॉन्च किया गया था। ये मेनली डेवलपर्स के लिए है, जैसे AWS है वैसे स्टॉर्ज भी है decentralized cloud storage के लिए। इसके बाद है यहाँ पे internxt, ये सबसे easy to use decentralize storage है एट प्रेजेंट। इसकी यहाँ पर लाइफ टाइम डील भी चल रही है जो आपको ऐपसुमो के ऊपर मिल जाएगी। नाउ ये मैंने परचेस किया, मैंने इसको यूज़ करके भी देखा और मेरा एक्सपीरियंस यहाँ पर कुछ खास नहीं रहा। मैंने यहाँ पर एक फ़ाइल अपलोड करी थी 824 MB की, मुझे करीबन 12 मिनट लग गए उस फाइल को अपलोड करते हुए। तो स्पीड्स अच्छी नहीं है, इसमें काफ़ी सारे बग्स हैं, काफ़ी सारे बेसिक फंक्शंस मिसिंग है, काफ़ी इंप्रूवमेंट्स की ज़रूरत है अभी इसमें। और ये रेगुलर Cloud storage को अभी कम्पीट करने के लिए रेडी नहीं है। और अगर आपको कोई लाइफ टाइम में चाहिए हो तो आई रिकमेंड कि अभी आप लोग iceDrive की तरफ ही जाएँ। अभी के लिए वो लाइफ टाइम में बजट के लिए एक अच्छा ऑप्शन है। आपको उसका डिटेल्ड रिव्यू आई बटन के ऊपर मिल जाएगा, चाहे तो जाके देख सकते हैं। अब अगर मैं इसके कुछ disadvantages के बारे में बात करूं तो जो इसका सबसे पहला डिसएडवांटेज है वो है इसकी नोड डिपेंडेंसी। जैसे कि मैंने कहा ये बेस्ड है यूज़र्स और ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर जो कि रेंट करेंगे अपने हार्ड डिस्क स्पेस को, तो ये काफ़ी कुछ उनके ऊपर यहाँ पे डिपेंड हो जाता है कि कितनी स्पेस अवेलेबल रहेगी, आसपास में आपके कितने नोड्स रहेंगे।
और क्या अगर बीच में अगर कोई नोड वहाँ पर चला गया तो फिर क्या बैकअप प्लान रहेगा, कितने नोड्स का वो लोग यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, किस तरीके से स्ट्रक्चर बनाए, कितने नोड्स पे एक्स्ट्रा कॉपीज़ रखी जा रही है। जैसे अगर मैं यहाँ पर स्टोरेज की बात करूँ तो ये लोग 80 पीसेस में उसको स्प्लिट करते हैं, जिसमें सिर्फ 29 ही रिक्वायर रहते हैं। बाकी के जो एक्स्ट्रा पीसेस रहते हैं वो एज अ बैकअप ये लोग रखते हैं कि अगर एक नोड डाउन हो गया तो बाकी नोड से वो डेटा आ जाना चाहिए। लेकिन अगर बहुत सारे नोड्स एक साथ डाउन हो गए तो फिर शायद से आपको डेटा रिट्रीवल में प्रॉब्लम हो सकती है। काफ़ी हद तक यहाँ पे डिपेंड करता है कि इसको कैसे इंप्लीमेंट किया गया है। अगला डिसएडवांटेज है इसका स्पीड। जैसे कि मैंने कहा कि अगर आपके आसपास में नोड्स नहीं है तो हो सकता है कि स्पीड आपको कम मिले। फिर अगर कन्वीनियंस की बात करूं तो आपको यहाँ पे प्राइवेसी और सिक्योरिटी तो मिल जाती है, लेकिन आप यहाँ पे कन्वीनियंस अपनी खो दोगे। एट प्रेजेंट यहाँ पे आपको स्पीड में, प्रीव्यू करने में, वीडियो स्ट्रीम करने में, शेयर करने में काफ़ी प्रॉब्लम आने वाली है। एट प्रेजेंट उसका यहाँ पर कोई प्रॉपर सिस्टम नहीं बना हुआ है। सो, क्या ये रिप्लेस कर सकता है एक centralised cloud storage system को? मेरे हिसाब से एट प्रेजेंट ये रिप्लेस नहीं कर सकता है इसको। इसको अभी टाइम लगेगा, ये अभी नई टेक्नोलॉजी है, धीरे धीरे डेवलप हो रही है, काफ़ी इंप्रूवमेंट्स की रिक्वायरमेंट है यहाँ पर। और इंडिया जैसी कंट्री पे जहाँ पे आप अगर Cloud storage लोगों से पूछोगे तो उनको सिर्फ गूगल ड्राइव ही पता है, उनको ये भी नहीं पता है कि Zero Knowledge इंक्रिप्शन भी होता है, pCloud जैसी सर्विस भी अगर आपको नहीं पता है तो उसका भी मैं डिटेल रिव्यू कर चुका हूँ, आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएगा। तो जहाँ पर ज़ीरो नॉलेज नहीं पता वहाँ पर decentralized cloud storage तो काफ़ी दूर की बात है। सो कॉन्सेप्ट अच्छा है, फ्यूचर में इसकी ग्रोथ भी है, लेकिन एट प्रेजेंट ये centralized cloud storage को आई डोंट थिंक सो कि रिप्लेस कर सकता है। इसमें थोड़ा यहाँ पे टाइम लगेगा। इससे पहले मैं इन्वेस्टमेंट के बारे में बताऊं, अगर अभी तक का आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप ज़रूर दे दीजिएगा। तो क्या आपको यहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहिए? जितने भी ये decentralized cloud storage है, filecoin हो गया, स्टॉर्ज हो गया, इन सब के अपने क्रिप्टो करेंसीज भी हैं। तो अगर आप इस टेक्नोलॉजी में बिलीव करते हो, अगर आपको लगता है कि decentralized storage यहाँ पे आने वाली है, इसकी ग्रोथ और होने वाली है, तो डेफिनेटली आपको यहाँ पर इन्वेस्ट करना चाहिए। क्या मैं यहाँ पर इन्वेस्ट करूँगा? मैं अभी फ़िलहाल क्रिप्टो करेंसीज में काफ़ी टाइम से इन्वेस्ट नहीं कर रहा हूँ। मैं इसको स्टार्ट अगर करता हूँ, मैं सोच रहा हूँ शायद से मैं इसको फ्यूचर में स्टार्ट करूँगा, बट जब भी मैं स्टार्ट करूँगा मैं अपने पोर्टफोलियो में छोटी सी अमाउंट स्टोरेज कॉइन्स के लिए भी यहाँ पर रखूँगा। अब क्या यहाँ से पैसे कमा सकते हैं, और अगर कमा सकते हैं तो कैसे कमा सकते हैं? देखो, पैसे तो आप लोग यहाँ से कमा सकते हो in the form of crypto currencies, लेकिन आप लोगों के पास जो सिस्टम होना चाहिए उसकी जो हार्डवेयर रिक्वायरमेंट्स है वो काफ़ी हाई है। बहुत सारे लोग यहाँ पे ये सोचते हैं कि अगर मेरे लैपटॉप में पाँच सौ जी बी खाली है तो मैं यहाँ पर उसको रेंट पे दे सकता हूँ। ऐसा नहीं होता है। आपके पास एक प्रॉपर हार्डवेयर होना चाहिए, उसके लिए प्रॉपर कूलिंग होनी चाहिए, इलेक्ट्रिसिटी होनी चाहिए, इंटरनेट होना चाहिए, उसके बाद ही आप यहाँ पर रेंट पे उसको दे सकते हो। क्योंकि अगर आपका सिस्टम ख़राब रहा तो उनका प्लेटफॉर्म ख़राब हो जाएगा, उनका प्लेटफॉर्म ख़राब रहा तो उनको पैसे नहीं मिलेंगे, उनको पैसे नहीं मिलेंगे तो जाहिर सी बात है यहाँ पर आपको भी कुछ नहीं मिलेगा।
तो हार्डवेयर रिक्वायरमेंट्स कैसी होनी चाहिए वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जैसे filecoin की है, filecoin ने यहाँ पर अगर उनके हार्डवेयर रिक्वायरमेंट की बात करें तो वन ट्वेंटी एट जी बी की यहाँ पे रैम है, आपके पास एस एस डी होनी चाहिए एन वी एम ई वाली, एक पावरफुल जी पी यू होना चाहिए, इंटरनेट होना चाहिए, किस तरह की डिस्क होनी चाहिए, किस तरह का प्रोसेसर होना चाहिए। नाउ ये यहाँ पर माइनिंग के लिए है। अगर मैं यहाँ पे स्टॉर्च की बात करूँ तो अगर यहाँ पर आपको नोड बनना है तो उसके लिए क्या रिक्वायरमेंट्स है वो भी यहाँ पर आपको दिख जाएगी कि एक प्रोसेस, एक कोर का आपके पास प्रोसेसर होना चाहिए एक नोड के लिए, फिर कितने टी बी की आपके पास यहाँ पर स्पेस होनी चाहिए, कितने एम बी पी एस का आपके पास कनेक्शन होना चाहिए, बैंडविड्थ आपके पास एटलीस्ट सिक्सटीन प्लस टी बी की हर महीने होनी चाहिए और 99% ऑफ द टाइम ये ऑनलाइन होना चाहिए, मींस महीने में अराउंड पाँच घंटे तक ऑफलाइन रह सकता है, बाकी ऑल द टाइम आपके सिस्टम को यहाँ पर ऑनलाइन रहना पड़ेगा। तो अगर आपके पास एक स्ट्रॉन्ग सिस्टम है, इंटरनेट है, इलेक्ट्रिसिटी है, तो यहाँ पर आप लोग अपनी स्पेस को रेंट आउट करके क्रिप्टो करेंसीज कमा सकते हो। सो Decentralized Storage का जो कॉन्सेप्ट है वो काफ़ी अच्छा है, लेकिन एट प्रेजेंट ये centralized cloud storage को मुझे नहीं लगता कि रिप्लेस कर सकता है। हालांकि इसमें काफ़ी सारे यहाँ पे इंप्रूवमेंट्स करे जा रहे हैं और यहाँ पर इनोवेशंस भी आपको आने वाले टाइम पे काफ़ी देखने को मिलेंगे, मुझे ऐसा लगता है। और मेरी ओपिनियन में आपको शायद से यहाँ पे हाइब्रिड मॉडल बहुत जल्दी देखने को मिल जाए, जहाँ पे डिसेंट्रलाइज भी रहे, डिस्ट्रीब्यूटेड भी रहे और सेंट्रलाइज सर्वर भी रहे, ताकि जितने भी इनके प्रोज एंड कॉन्स है वो सब लोग एक दूसरे को यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट कर पाए। So that's just my opinion. देखते हैं कैसे Future में इंप्लीमेंट होता है। आपकी क्या ओपिनियन है, do let me know in the comment section below. और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा and I will see you guys in the next one. Good bye.